हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया chapter that is evolution. So I hope अभी तक का जो जेनेटिक्स चैप्टर है वो आपको बिल्कुल क्लियर है, एज वेल एज उसमें जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक थे हमने वहाँ पे वो कवर कर लिए। So let's start with the new topic that is evolution. हालांकि जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन बहुत ही रिलेटेड से चैप्टर्स हैं, क्योंकि अगर हम बात करें जेनेटिक्स में जो भी चीज़ें आपने पढ़ी एज अ रिजल्ट एवोल्यूशन ही तो हुआ अर्थ पे। तो हम आज स्टार्ट करने वाले हैं कि एवोल्यूशन क्या होता है, एवोल्यूशन बेसिकली कब स्टार्ट हुआ और एवोल्यूशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डेटा। चलिए सो, पहले स्टार्ट करते हैं एवोल्यूशन होता क्या है। देखो, एवोल्यूशन बेसिकली एक ऐसा टर्म है जो कि बहुत ही ब्रॉड टर्म है। बेसिकली अगर हम देखें ना तो हमें शुरुआत करनी पड़ेगी बिल्कुल ब्रॉड एस्पेक्ट से। जब हम मान के चल रहे हैं यूनिवर्स ही नहीं बना था, हम बिल्कुल वहां से स्टार्ट कर रहे हैं। हम मान के चल रहे हैं कि धीरे धीरे विद ग्रेजुअल टाइम यूनिवर्स बना, इस यूनिवर्स पे हमारा सोलर सिस्टम बना, सोलर सिस्टम में अर्थ बना, अर्थ के ऊपर धीरे धीरे लाइफ बनी। ये हम मानते हैं एवोल्यूशन का पैटर्न, ठीक है। सो एवोल्यूशन बेसिकली अगर मैं टर्म डिफाइन करूँ तो ये है बेसिकली कि टाइम पीरियड के साथ साथ जो ग्रेजुअल चेंजेस हुए, एक पूरा टाइम पीरियड है जो आप ले रहे हो, उस टाइम पीरियड के साथ साथ जो ग्रेजुअल चेंजेस हुए हैं अर्थ पे, हम अर्थ की बात करें, अर्थ पे, जिसके कारण लाइफ फ्लरिश हुई है, जिसके कारण ओवरऑल लाइफ जो है वो फ्लरिश हुई है एंड धीरे धीरे क्या हुई है, डेवलप हुई है, ठीक है। डेफिनेटली देखो, लाइफ पहले आई है और लाइफ ने धीरे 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 खुद को डेवलप किया है और इतना बेहतरीन तरीके से डेवलप किया है कि आज अगर हम देखें तो हमारे अर्थ पे variety n number of organisms मिलेंगे, right starting from very simple organism to highest multicellular organism that is us. तो हम देख रहे हैं कि अर्थ शुरुआत तो बिल्कुल बेसिक यूनिट से हुई थी, बट स्लोली एंड ग्रेजुअली उसने काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट किया है। So this is all resultant of evolution. तो ये एक बेसिक डेफिनेशन हो गई कि अगर हम देखें टाइम के साथ साथ जो चेंजेस हुए हैं और उन चेंजेस के चलते लाइफ में क्या क्या डेवलपमेंट आया है, क्या क्या बदलाव आया जिसके कारण वो ग्रेजुअली इस पर्टिकुलर अर्थ पे रहने लायक बने हैं, ठीक है। अब एवोल्यूशन के लिए एक बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म आता है, वो ये है कि क्या एवोल्यूशन से एवोल्यूशन से हमेशा प्रोग्रेस होती है, एक ये बात आती है। एवोल्यूशन का मतलब ही प्रोग्रेस होता है क्या, ये बातें आती है। तो एवोल्यूशन का मतलब प्रोग्रेस होता है कि नहीं, ये अपन आगे जानेंगे। तो अभी अपन ने बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन जान ली, अब अपन आगे चलते हैं। देखो यहाँ पे ये सबसे कॉमन डायग्राम आप देखते हो हमेशा, मतलब एवोल्यूशन के नाम पे ये तो आपको दिख ही जाता है कि हम पहले बिल्कुल सिंपल एप जैसे थे, बिल्कुल मतलब हमारी बॉडी भी बिल्कुल वैसी ही थी। स्लोली एंड ग्रेजुअली हम धीरे धीरे खड़े होते गए। सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट ह्यूमंस ने किस बेसिस पे किया, देखो हमने खुद को इतना बेहतरीन तरीके से खड़ा होना सिखाया। पहली बात तो हम पहले यूं चल रहे थे, उसके बाद धीरे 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 करके हमने पहले खुद को एक प्रॉपर यूं कह सकते हैं कि पाँव वाले मूवमेंट पे, बाईपेडल मूवमेंट पे हमने खुद को डेवलप किया। हमारा muscular system as well as skeletal system इसके लिए डेवलप हुआ। मतलब हम, मैं अगर बात करूं, हमारे अंदर gradually muscular and skeletal system develop हुआ, जिसके कारण हम ऐसे खड़े होने लग गए। फिर हम बात करें साथ के साथ पैरेलल हमारा नर्वस सिस्टम डेवलप होता गया, क्योंकि आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे सब में आपका देखो दिमाग में डिफरेंस आता जाएगा, देखो डेवलप होता जा रहा है। तो ये कुछ चेंजेस हैं जैसे हमने किए हैं जिसके कारण हम डेवलप हो पाए। तो क्या हम अकेले ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो डेवलप कर पाए, हम ही हैं अल्टीमेट रिजल्ट एवोल्यूशन का? तो ऐसा भी नहीं है। हमारे साथ भी ऐसे कई ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपने अपने पर्टिकुलरली लेवल पे एवोल्यूशन करते जा रहे हैं और आज आप एवोल्यूशन का रिजल्ट देख रहे हो, बट इसका मतलब ये नहीं कि आज जो आप देख रहे हो फुल एंड फाइनल है, इसके आगे एवोल्यूशन नहीं होगा। इसके आगे भी हमारे बीच की पॉपुलेशंस जो हैं उनमें भी ग्रेजुअल एवोल्यूशन हो रहा है और आने वाले न जाने कितने साल बाद हमसे काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो सकती हैं वो ऑर्गेनिजम्स, क्योंकि evolution is progressive, important, evolution is progressive, ठीक है, चलता जाएगा चलता जाएगा, ऐसा नहीं है कि कोई अल्टीमेट रिजल्ट आ जाएगा। एवोल्यूशन का कोई अल्टीमेट रिजल्ट नहीं है, चल रहा है चल रहा है। हम अभी मान के बैठे, ह्यूमंस ऐसा मान रहे हैं कि अभी हम भाई एवोल्यूशन का सबसे बढ़िया जो डेवलप होके प्रोडक्ट निकला है वो ह्यूमन है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपने कभी पढ़ा हो एवोल्यूशन के बारे में तो ऐसे ना जाने कितने एराज आए हैं जहाँ पे अलग अलग लिविंग ऑर्गेनिज्म ने राज किया है इस अर्थ पे। तो हम कोई ऐसे पहले ऑर्गेनिजम्स नहीं है जिन्होंने अर्थ पे राज किया है। बेसिकली अगर हम देखें तो अलग अलग एराज में, किसी एरा में एम्फीबियंस ने राज किया, किसी एरा में रेप्टाइल्स ने, डायनासोर्स ने राज किया। सो, ऐसे एराज बने हैं और एराज आए हैं तो एराज गए भी हैं। सिमिलरली अगर ह्यूमन का एरा आया है तो ऐसा हो सकता है ह्यूमन का एरा भी चला जाए, ठीक है। चलो तो अब हम आगे चलते हैं। ओके, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे कुछ थ्योरीज के साथ। बेसिक थ्योरीज जो है जो बताते हैं कि भाई एवोल्यूशन क्या है, कैसे हुआ होगा, क्योंकि डेफिनेटली लोगों के दिमाग में क्वेश्चन था कि ठीक है आज हम जो देख रहे हैं वो हम देख रहे हैं, हमारे दिमाग में क्वेश्चन है कि ये सब आया कहाँ से। डेफिनेटली यार ह्यूमंस के दिमाग में हमेशा एक बहुत ज़्यादा जिज्ञासा रही है जानने की कि सब कुछ बना कैसे, यूनिवर्स कैसे बना होगा, ये अर्थ पे लाइफ कैसे शुरू हुई होगी, सबसे पहले ऑर्गेनिजम्स कैसे आए होंगे, देन ग्रेजुअल डेवलपमेंट कैसे होगा। ऐसे सारे क्वेश्चंस जिनका आंसर आज हमें ऑलमोस्ट मिल चुका है, लोगों ने इसको सर्च किया। तो उस टाइम पे हम बात कर रहे हैं बहुत पुराने टाइम पे जब ये सब बातें पता करनी शुरू की थी लोगों ने, एंड एट दैट टाइम ये पूछा जा रहा था कि भाई अर्थ आई कहाँ से, अर्थ पे लाइफ कहाँ से आई। सो, काफ़ी सारे साइंटिस्ट हैं, उनमें से पहली थ्योरी जो हम पर्टिकुलर यूनिवर्स को लेके पढ़ते हैं, यूनिवर्स को लेके जो हम थ्योरी पढ़ते हैं that is big bang theory. Big bang theory शायद आपने फिजिक्स में पढ़ रखी होगी। बेसिकली बिग बैंग थ्योरी का अगर मैं कंक्लूजन बताऊं तो ये है कि बेसिकली यूनिवर्स जो है वो शुरू होने से पहले क्या हुआ था, एक बहुत बड़ा ना एनर्जी का गोला था, एनर्जी का गोला, एनर्जी का मास था, ठीक है। वो एक टाइम में एकदम भयंकर फटा, एक्सप्लोजिव, अ, फटा, ठीक है, मस्त वाला फट गया। फट के उसके अंदर से खूब सारी एनर्जी निकली, खूब सारी पर्टिकुलरली उसमें से, अ, एनर्जी एक्सप्लो एकदम निकली और जाती गई जाती गई, ऐसे बह रही है, ठीक है। तो इसमें से क्या निकली, बेसिकली खूब सारी एनर्जी निकली। हम मान के चल रहे हैं कि यहाँ से हम मानेंगे कि अब टाइम स्टार्ट हुआ है, टाइम यहाँ से स्टार्ट हुआ है, यहीं से अर्थ, अर्थ तो छोड़ो यूनिवर्स बननी शुरू हुई है, यूनिवर्स बनना स्टार्ट हुई है, ठीक है। तो इसके अंदर काफ़ी सारे मास थे, ठीक है। अगर हम बात करें काफ़ी सारे पार्टिकल्स थे, तो उनमें से हम यहाँ पे मेनली हाइड्रोजन की बात करें। हाइड्रोजन ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले है क्योंकि बहुत ज़्यादा ही अमाउंट में था। स्लोली एंड ग्रेजुअली धीरे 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 सब सेटल डाउन होता गया। फिर सेटल डाउन होने से स्टार्स बने, ठीक है, पहले स्टार्स बने, स्टार्स बनने के बाद स्लोली एंड ग्रेजुअली यूनिवर्स बनना शुरू हुआ, ठीक है। आपको पता है ऐसे बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, जैसे हमारी गैलेक्सी मिल्की वे गैलेक्सी, तो ऐसे कई सारी गैलेक्सीज का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है, कई सारी गैलेक्सीज का फॉर्मेशन हुआ। एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली करते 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 हमारा सोलर सिस्टम भी बन गया, ठीक है। सोलर सिस्टम में आओ तो भाई वही अपने सारा सन एंड आर प्लैनेट्स, इन प्लैनेट्स में से हमारा मेन फोकस किस पे है, अर्थ पे। तो ऐसे ही सब कुछ जब धीरे धीरे स्लोली जो एनर्जी है वो धीरे धीरे, अ, क्लब होती गई, क्लब होती गई, क्लब होती गई, तो स्लोली एंड ग्रेजुअली अपने पूरे प्लैनेट्स बन गए, जिसमें से अपना अर्थ भी आ गया, ठीक है। ये बिग बैंग थ्योरी कहती है। अब क्वेश्चन आता है कि ठीक है, आपने मान लिया कि अर्थ बन गई, ये मान के चल रहे हैं कि जो यूनिवर्स है, जो बिग बैंग थ्योरी वो मान के चलती है universe around 20 billion year ago बना था, ठीक है। यूनिवर्स जो है वो अराउंड 20 बिलियन ईयर अगो पहले बना, और ये मान के चलते हैं कि अर्थ जो है वो कुछ ज़्यादा पुरानी नहीं है, वो सिर्फ 4.5 बिलियन ईयर अगो पहले ही बनी है, इतनी ही मतलब इतनी नई है टाइम स्केल में हमारी अर्थ। हम समझ सकते हैं, हालांकि हमारे लिए तो बिलियन बहुत बड़ी बात है, बट अगर ओवरऑल स्केल में देखो तो 20 बिलियन पहले वो बोल रहे यूनिवर्स बनी, और उसके बाद 4.5 बिलियन ईयर्स अगो ही अर्थ बनी, तो कितनी नई है कंपैरेटिवली अर्थ, ठीक है। अब आती है बात, ठीक है, हमने बिग बैंग थ्योरी मान ली, फिर क्वेश्चन आता है तो फिर अर्थ पे लाइफ कैसे आई? डेफिनेटली अगर आपने अर्थ बनाने की पूरी हमें स्कीम बता दी तो ये भी बता दो लाइफ कहाँ से आई। सो अलग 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 साइंटिस्ट जो थे अपनी अपनी बातें कर रहे थे, ठीक है। अब आप उस जमाने पे आ चुके हो जहाँ पे साइंटिफिक चीज़ें थोड़ी सी कम थी कंपैरेटिवली। हम बात सकते हैं, बात कर सकते हैं कि स्पिरिचुअल लोग ज़्यादा सोचते थे उस टाइम पे। अगर मैं बात करूं, एक टाइम ऐसा भी था जब आपको पता है स्पिरिचुअल बातें ज़्यादा हुआ करती थी और साइंटिफिक एविडेंसेस पे वर्कआउट, मतलब समझ सकते हो साइंटिफिक चीज़ों पे थोड़ा सा कम वर्कआउट होता था। तो सिमिलरली एक थे फादर स्यूरेन, इन्होंने बोला इनका ये मानना था कि अर्थ जो है जैसी आज तुम देख रहे हो एज इट इज वैसी ही बनी थी। इसका मतलब है जो आप आज अर्थ पे जैसी भी जो भी चीजें देख रहे हो, बायोटिक चीजें, अबायोटिक चीजें, सब ऐसी की ऐसी ही बनी थी। और इनको क्रिएट करने वाले थे गॉड, यानी कि गॉड एज इट इज आए थे और उन्होंने आशीर्वाद देते हुए पूरी धरती को एज इट इज ही बनाया था। यानी कि आप और हम, मतलब हमारे पूर्वज, हम तो नहीं थे, हमारे पूर्वज एंसेस्टर्स भी एज इट इज आए थे, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो भी एज इट इज आए थे। तो इनका ये मानना है कि ऐसा ही हुआ था और गॉड ने सबको बनाया था। ठीक है, तो ऐसे सारे धर्म अपनी अपनी बातें कहते हैं, क्योंकि डेफिनेटली एक तो धर्म है नहीं। ठीक है, हमने मान लिया क्रिश्चियंस ने ये वाली थ्योरी दी, फिर क्रिश्चियंस ने आगे इसको इलेबोरेट भी किया कि भाई दो, एक आदमी था जिसका नाम था एडम और एक थी फीमेल जिसका नाम था ईव, और यहाँ से अर्थ शुरू हुई थी, ये इनका मानना है। फिर हमारा हिंदू माइथोलॉजी कहता है कि नहीं, बेसिकली गॉड का ही क्रिएशन है, ब्रह्मा विष्णु महेश ने क्रिएट की हैं चीज़ें, वही होता है, ब्रह्मा जी ने क्रिएट किया, विष्णु जी संभाल रहे हैं, शिव जी डिस्ट्रॉयर हैं, इस तरीके से एक बैलेंस बना रखा है ओवरऑल अर्थ पे। सिमिलरली दूसरे रिलीजन्स ने कुछ और कह दिया। ठीक है, सो सब रिलीजन्स अपना अपना ये थ्योरी देते हैं कि अर्थ जो है ऐसे बनी है। ठीक है, now we can not comment on this, neither we have evidences nor we are commenting on this. इसका रीजन है कि डेफिनेटली हम ये तो मानते हैं कि भाई गॉड का ही एक तरीके से क्रिएशन है, बट क्या ऐसा का ऐसा ही क्रिएट हुआ था, हम ये नहीं मानते। ठीक है, so this particular you can say this theory lacks scientific evidence, this theory lacks scientific evidences. तो थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है, जहाँ पे साइंटिफिक एविडेंस नहीं, हम उस थ्योरी को मान नहीं सकते, तो ये थ्योरी का थोड़ा सा अपन नहीं मानते। चलो आगे आओ, नेक्स्ट थ्योरी आती है थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया। ये थ्योरी भी बड़ी मजेदार स्टोरी है इसमें। ये मानती है कि देखो अर्थ जो है, जैसे ये आपकी अर्थ है, देखो ये अर्थ है, ये मान रही है कि हमारी जो अर्थ पे लाइफ आई है ये हमारी खुद की लाइफ नहीं है, ये किसी और जगह से स्पोर्ट्स की फॉर्म में लाइफ आई है। उनका कहना है कि किसी और जगह पे स्पोर्ट्स थे, जैसे कि अपन कलर चेंज कर लेते हैं, किसी और जगह पे ये स्पोर्ट्स वगैरह है, ठीक है, ये स्पोर्ट्स वगैरह अर्थ पर है, ये देखो ये आए टकराए, ये अर्थ पर है और अर्थ पर आए और ये सारे स्पोर्ट्स बेसिकली जर्मिनेट कर गए और यहाँ पर क्या डेवलप हो गई, लाइफ। ठीक है, क्या कह रही है ये, ये तो बहुत ही मतलब मजेदार थ्योरी ये कहती है कि देखो जो अर्थ पे जो तुम आज जीव जंतु देख रहे हो, जितनी भी लाइफ देख रहे हो, वो एक्चुअली में हमारे यहाँ की है ही नहीं। वो ये कहते हैं कि किसी और जगह पे कोई लाइफ थी, ठीक है, और वहां से स्पोर्स आ गए, बेसिकली वहां से स्पोर्स अर्थ से टकरा गए, अर्थ से टकराए तो अर्थ पे आ गए, वो अर्थ पे सेटल हो गए और जैसे ही वो फेवरेबल कंडीशन मिली वो सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स बन गए और ये वही हैं जो आज आप देख रहे हो। ठीक है, अब ये जो थ्योरी है ना, डेफिनेटली ये थ्योरी दो बातों को लिंक कर रही है। पहली बात कि अर्थ के सिवा भी कहीं और लाइफ है, ठीक है, ये ये बात लिंक करती है। दूसरी बात ये कहती है कि जहाँ जो लाइफ है ना, क्या पता वो हमसे ज़्यादा डेवलप है या हमसे कांटेक्ट में, ऐसी। तो यानी कि ये वही थ्योरी हो गई बेसिकली। अगर हम बात करें ना तो ये थ्योरी हमें वो बिलीव करने को कहती है कि एलियंस होते हैं, ठीक है, एलियंस के द्वारा हमारी लाइफ में काफ़ी इंटरफेरेंस है। तो नो डाउट ये थ्योरी वैसे तो हम रिजेक्ट करते हैं, ठीक है, ये साइंटिफिकली कोई एविडेंस नहीं, इसलिए थ्योरी रिजेक्ट की जाती है। बट अगर तुम में से कोई भी डिस्कवरी चैनल देखता है तो एंशिएंट एलियन नाम से आता है एक, उसके अंदर ये थ्योरी को भी बहुत प्रमोट किया जाता है और ये माना जाता है कि हाँ भाई एलियंस हैं। बट अगेन एलियंस हैं कि नहीं है इस पर भी कोई अपन वार्ता करने तो यहाँ आए नहीं है, हमें भी नहीं पता एलियंस है कि नहीं। सो ये जो थ्योरी है ये वैसे तो साइंटिफिकली रिजेक्टेड है, बट बहुत सारे लोगों का आज भी इस थ्योरी में इंटरेस्ट है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट थ्योरी आती है थ्योरी ऑफ स्पॉन्टेनियस क्रिएशन। ये थोड़ी और भी थोड़ी सी मज़ेदार थ्योरी है। इसके अंदर बेसिकली ऐसा कहा, जो कुछ लोग हैं उन्होंने ऐसा कहा कि भाई जो लाइफ है ना, जैसे ये है, कोई भी नॉन लिविंग चीज़ है, कोई भी एक्स वाई जी, तुम कुछ भी नॉन लिविंग चीज़ मान लो, उसी से ही थोड़े टाइम बाद लाइफ अपने आप ओरिजिनेट कर जाती है। इसके लिए उन्होंने बोला, इसका जस्टिफिकेशन दिया कि एक नदी है नाइल नदी, तुम लोग को पता होगा नाइल नदी काफ़ी बड़ी सारी नदी है। उनने कहा नाइल नदी के अगर तुम पास में जहाँ पे मिट्टी विट्टी है, एक तरीके से हम बात करें नाइल नदी का ऐसा एरिया जहाँ पे तुमको मिट्टी विट्टी मिलेगी, उसके कॉर्नर्स में जो साइड शोर्स आते हैं, बैंक है ना, वहाँ पे तुम जाओगे तो वहाँ पे थोड़े टाइम में नाइल नदी की मिट्टी से अपने आप ही थोड़े टाइम में क्रोकोडाइल्स बन जाते हैं, अपने आप ही स्नेक्स बन जाते हैं, अपने आप ही फ्रॉग बन जाते हैं। तो मतलब तुम समझ रहे हो इतना भयंकर करिश्मा हो जाता है नाइल नदी की मिट्टी से कि अपने आप उसमें से ना क्रोकोडाइल, स्नेक्स, फ्रॉग बन बन के ऐसे उचकते उचकते निकल जाते हैं, ठीक है। ये देखो क्रोकोडाइल आ भी गया, ये दिखा भी रहा है मैं नाइल नदी से बना हुआ हूँ। अब ध्यान से सुनो, ये थ्योरी देने के बाद लोगों ने बोला कि मतलब क्या ऐसा सच में हो सकता है, ये एक फैक्ट है कि नाइल नदी से सच में ही क्रोकोडाइल, फ्रॉग, स्नेक ऐसे बन बन के आ रहे हैं। तो मतलब ऐसी चर्चा चली रही थी कि उसमें एक आदमी था, ध्यान से सुनना है, काफी मजेदार है। एक आदमी था, देखो वॉन हेलमेंट नाम है इस आदमी का। इन्होंने बोला कि मैं तुमको 21 दिन में ऐसा करके भी दिखा सकता हूँ, यानी कि लाइफ सच में ही ऐसे बनी थी और 21 दिन में मैं तुमको लाइफ बना के भी दिखा सकता हूँ। कैसे? उन्होंने क्या किया, एक गंदी मटमैली सी टी शर्ट ले ली, ये रही इनकी गंदी सी मटमैली सी टी शर्ट, यानी कि स्वेट वाली टी शर्ट।
इनने बोला एक ऐसी टी शर्ट लो जिसमें खूब सारा पसीना भरा हुआ हो, प्लस इसके अंदर आप थोड़े से ना गेहूं वेहूं डाल दो, गेहूं तुम समझ रहे हो, खाना वाना, ठीक है, गेहूं डाल दो और उसके बाद किसी जगह पर ऐसे बढ़िया तरीके से रख दो थोड़े दिन के लिए। यानी कि क्या करो, एक टंकी वंकी लो, उसमें आप पसीने से भरी टी शर्ट डाल दो और उसमें गेहूं डाल दो, ठीक है। आफ्टर सम टाइम आप नोटिस करोगे जब ये थोड़े टाइम बाद रखा रहेगा तो रखा रहेगा रखा रहेगा, 21 दिन बाद जब तुम खोल के देखोगे तो उसमें से चूहे निकल जाएंगे। ये लो, इसमें से क्या निकल रहे हैं, चूहे ही निकल गए। यानी कि ये कहना चाह रहा है कि 21 दिन में चूहे ही बन चुके थे, मेरी गंदी सड़ी पसीने वाली टी शर्ट से मैंने 21 दिन में चूहे बना के दिखाए, ठीक है। अब बाकी लोगों ने कहा बिल्कुल मूर्ख है क्या, कैसे तूने 21 दिन में चूहे बना दिए। लोगों ने ये भी करने की कोशिश की, लोगों ने कहा हमारे तो नहीं चूहे आ रहे। अब क्या पता इस टाइम पे ऐसा कुछ हुआ हो, देखो चूहे आए तो हैं, अब क्या पता ऐसा कुछ हुआ हो कि डेफिनेटली आपने यहाँ पे वीट की फॉर्म में खाना रखा है, तो क्या पता कोई चूहा वुआ आ गया हो वहाँ पे और चूहे ने खाना देखा तो वहीं पे अपने बच्चे कर लिए हो, तो ऐसा कुछ हो सकता है। तो यही प्रोबेबिलिटी रही होगी इस 21 डे की स्कीम के अंदर भी। सो बेसिकली इतनी सारी अबायोजेनेसिस से रिलेटेड थ्योरीज देने के बाद बहुत सारे लोग एज वेल एज बहुत सारे साइंटिस्ट डिससेटिस्फाइड थे। डेफिनेटली ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम नॉन लिविंग पार्ट से सडनली लिविंग पार्ट कुछ बना लें। सो, इसी पर्टिकुलर थ्योरी को रिजेक्ट करने के लिए तीन साइंटिस्ट थे जिन्होंने अपना अपना एक्सपेरिमेंट दिया था, जिसमें से ये पहला एक्सपेरिमेंट है फ्रांसिस्को रेडी का। This is of Francesco Redi. इन्होंने क्या किया, एक बहुत ही सिंपल और सुंदर सा एक्सपेरिमेंट किया, कुछ भी नहीं किया, देखो बहुत सिंपल है। हालांकि तुमको आज सिंपल लग रहा है, मुझे भी ये बहुत सिंपल एक्सपेरिमेंट लग रहा है, बट ट्रस्ट मी उस टाइम पे ऐसा एक्सपेरिमेंट सोचना भी अपने आप में एक बड़ी बात थी। अब क्या किया उन्होंने, क्या किया, तीन ग्लास जार्स लिए इस तरीके से, तुम्हें दिख रहा है, तीन ग्लास जार लिए और तीनों में ऐसे छोटा छोटा सा पीस लिया मीट का। पहले मीट का पीस लिया, इसको सबसे पहले बॉईल कर दिया। बॉईल करने के बाद इस मीट के पीस को इन तीनों ही तीनों ही फ्लास्क में ऐसे रख दिया, एक एक छोटा छोटा सा पीस। अब तीनों में डिफरेंस क्या किया, एक जो ओवरऑल ग्लास जार था उसको बिल्कुल खुला छोड़ दिया। खुला छोड़ दिया का मतलब है डायरेक्ट एयर के कांटेक्ट में। So this is in direct contact with air. पहला वाला जो है वो डायरेक्ट कांटेक्ट में है एयर के, ठीक है। दूसरे वाले को क्या किया, एकदम मतलब मस्त एयर टाइट बंद कर दिया, जैसे अपने घर में किचन में डब्बे होते हैं ना एयर टाइट, सिमिलरली इन्होंने भी इसको बिल्कुल प्रॉपरली ऐसे कॉर्क लगा के एयर टाइट कर दिया, एयर टाइट, ताकि हवा यहाँ से यहाँ ना जा पाए और यहाँ से यहाँ कुछ कंटेंट ना जा पाए, ठीक, यानी कि बिल्कुल वैक्यूम एरिया क्रिएट कर दिया। तीसरा जो था, ये तो था अपना सेकंड वाला, तीसरे वाले में उन्होंने क्या किया, ऊपर की तरफ बिल्कुल पतला सा कपड़ा लगा दिया। पतला सा कपड़ा समझते हो, जैसे कि अपने पतले पतले कपड़े नहीं आते, कॉटन का क्लोथ आता है, ऐसे बहुत सारे कपड़े आते हैं। सो ऐसा पतला सा एक क्लॉथ होता है जिसको हम बोलते हैं muslin cloth, it is called as muslin cloth. इस मसलिन क्लॉथ को लिया और जार के ऊपर प्रॉपरली लगा दिया, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। अब आगे सुनो, इन तीनों में जो कंडीशन डिफरेंट रखी वो आपको समझनी पड़ेगी। पहले में एयर से कांटेक्ट है, दूसरे में एयर से कतई कांटेक्ट नहीं है, और तीसरे में एक पार्शियल सा कांटेक्ट है। पार्शियल सा कांटेक्ट का मतलब है एक बिल्कुल पतली सी हमने बीच में बाउंड्री डाल दी है। अब इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, आफ्टर सम टाइम इन्होंने ऑब्जर्व किया कि जिस भी जार को उन्होंने बिल्कुल खुला छोड़ा था, यानी कि पहला जार जो उन्होंने बिल्कुल ही खुला छोड़ा था, उसमें ऐसे मक्खियाँ आ गई भिन भिनाती। तुम्हें पता है जहाँ भी कुछ खाना पड़ा होगा, खुला पड़ा रहता है, तो वहाँ पे चींटियाँ मक्खियाँ इजीली आ जाती हैं। तो ऐसे मक्खियाँ हाउस फ्लाइज भिन भिनाती हुई आ गई, ठीक है, यहाँ पर आई। अब यहाँ पे फूड की अवेलेबिलिटी है। देखो हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए दो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, उसको प्रॉपर खाना चाहिए और जहाँ पे भी उसको प्रॉपर खाना मिलेगा वो वहीं रहना शुरू कर देता है और वहाँ पे रह रह कर ही अपने आगे बच्चे पैदा करता रहता है। ये एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का बेसिक फंडा है। हमें खाना चाहिए, प्रॉपर रहने की जगह वहीं मिल जाएगी जहाँ पे हमें खाना मिलेगा, एंड उसी जगह पे लिविंग ऑर्गेनिज्म ब्रीड करना शुरू कर देते हैं। So two essential thing is, हमें एक तो फूड चाहिए और फिर उसके बाद उसी जगह पे ऑर्गेनिजम्स ब्रीडिंग करते हैं। अब ध्यान से सुनो, यहाँ पे खाना अवेलेबल है क्या? बिल्कुल अवेलेबल है, मस्त आराम से इनको मीट का पीस मिल रहा है, आराम से ग्रो कर सकते हैं। तो मक्खियाँ आएंगी, खाने की अवेलेबिलिटी प्रॉपर है, तो डेफिनेटली यहाँ पर ही अपने छोटे छोटे से अंडे भी दे के चल जाएंगी, ठीक है। अंडे, ये देखो अंडे डले पड़े हैं यहाँ पर इनके, ठीक। अब दूसरे वाले को ध्यान से देखो, दूसरे वाले को उन्होंने बिल्कुल क्लोज कर दिया, टाइट कर दिया, तो कोई भी मक्खी ना तो इधर से इधर आ सकती, ना इधर से इधर कुछ जा सकता, यानी कि टोटल क्लोज कांटेक्ट में बन चुका है एकदम। मतलब ऐसा सा जैसे ये रूम है ना, यहाँ से कोई बाहर आ, अंदर आ सकता, ना यहाँ से कोई बाहर जा सकता, तो एकदम बिल्कुल मस्त फिक्स सा हो गया ये रूम। इस वाले में कुछ भी देखने को नहीं मिला उनको। सेकंड वाले में देयर वाज नो चेंज। तीसरे वाले में उनने क्या देखा, तीसरे वाले में तुम्हें पता है यहाँ से खुशबू वुशबू तो जा रही है ना, ऐसे पता तो चल रहा है ना, देखो सही सिंपल सी बात है, खाना जहाँ पड़ा है उसकी खुशबू तो महकेगी इधर उधर। सो मक्खियों को खुशबू तो आ रही है कि भाई इसके अंदर खाना है, तो देखो भिन भिन आती हुई ये ऊपर तो आ गई है, ये देखो ऊपर तो आ गई मक्खियाँ ऐसे भिन भिन आती हुई, ये लो यहाँ पे, तो डेफिनेटली यहाँ पर आएंगी तो इनके अंडे यहाँ पर भी मिल सकते हैं आपको। तो उन्होंने फाइनल जो ऑब्जर्व किया, अब फाइनल देखो उन्होंने जो ऑब्जर्व किया, फाइनली ऑब्जर्व ये किया कि पहले वाले में उन्हें मक्खी के अंडे मिले, ठीक है, दूसरे वाले में कुछ अंतर ही नहीं मिला, और तीसरे वाले में उन्हें अंडे मिले तो सही, बट मसलिन क्लॉथ के ऊपर मिले। किसके ऊपर मिले? मसलिन क्लॉथ के ऊपर उनको अंडे मिले, ठीक है। ये लो तीसरा वाला।
इसका कंक्लूजन फ्रांसिस्को रेडी ने बोला, देखो भाइयों, ये उन्होंने बोला कि देखो मैंने यहाँ पर खाने का टुकड़ा रखा, यहाँ पर मक्खियाँ आई, यानी कि मक्खियाँ एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, और जब लिविंग ऑर्गेनिज्म आया तभी उसने अपना अंडा यहाँ पे डाला और आपको एज अ रिजल्टेंट नया ऑर्गेनिज्म मिला। तो यानी कि उन्होंने बोला कि जब प्रीवियस लिविंग ऑर्गेनिजम्स जहाँ पाए जाएंगे वहीं पे उनके बच्चे मिलेंगे, ये उन्होंने बोला। दूसरे वाले में उन्होंने एक्सप्लेन किया, देखो मैंने यहाँ पे टोटल कांटेक्ट ही नहीं रखा, ना बाहर से कुछ अंदर आ सकता है ना अंदर से कुछ बाहर जा सकता है, so there is no contact. In short यहाँ पर क्या होगा, बेसिकली कुछ भी नहीं होगा, नो आवाजाही, so there will be no change. यानी कि प्री एग्जिस्टिंग तो ऐसा कुछ हो नहीं रहा कि भाई मैंने यहाँ पे बस खाना वाना पटक दिया और अपने आप ही जीव जंतु पैदा हो गए, ऐसा भी कुछ नहीं हुआ। फिर तीसरा आया, तीसरे में उन्होंने बोला कि देखो यहाँ पे मैंने, आप मान के चलो कि खुशबू से अगर मक्खियाँ आ गई तो ये लो मक्खियों ने अंडे दे दिए, यानी कि मक्खियाँ आई तभी अंडे आए। तो दोनों बात समझ आ गई आपको। दो सिचुएशन है, जहां मक्खियां आई वहीं अंडे आए, जहां मक्खियां नहीं आई वहां पे अंडे नहीं आए। इसका मतलब फ्रांसिस्को रेडी ने बोला कि जैसा कि आप बोल रहे हैं कि अपने आप ही किसी, अ, नॉन लिविंग पार्ट से ही या ऐसे ही अपने पड़े पड़े ही अपने आप ही ऑर्गेनिजम्स बन जाते हैं, तो यहाँ पे बनने चाहिए थे, क्यों नहीं बने? ठीक, तो लोगों ने बोला ठीक है यार समझ तो आ रही है बात, तो आप क्या कहना चाह रहे हो, बात तो समझ आ रही है बट इतना मज़ा नहीं आ रहा, क्या मतलब ठीक है आप कुछ और सेटिस्फैक्ट्री आंसर्स दो। ठीक, तो इसके बाद एक और थे, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, बट हम डायरेक्टली एक्सपेरिमेंट पढ़ रहे हैं अब लुईस पास्चर का, बेस्ट। ठीक है, देखो इसको, लुईस पास्चर का जो एक्सपेरिमेंट है ये काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार as well as full and final experiment है। फुल एंड फाइनल एक्सपेरिमेंट का मतलब समझते हो? इसका मतलब है कि देखो जो भी है, अब ये मैं फाइनल प्रूफ दे रहा हूँ, तो उनका ऐसा बिल्कुल फुल एंड फाइनल एक्सपेरिमेंट था। So this was given by Louis Pasteur, this experiment was done by Louis Pasteur and we know Pasteur तो अपने आप में एक बहुत ही फेमस नाम है, अपन बायो में ना जाने कहाँ कहाँ पढ़ते हैं, हेल्थ एंड डिजीज टॉपिक पढ़ते हैं तो भी पास्चर का नाम आता है, तो हम पास्चर को लेकर ऑलरेडी अवेयर हैं। चलो, इन्होंने क्या किया, इनने चाहा, देखो दिक्कत ये आ रही थी, सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि फ्रांसिस्को रेडी वाले एक्सपेरिमेंट में कोई दिक्कत नहीं थी ऐसे, बट ठीक है लोगों को तो बुराइयां निकालनी थी, उन्होंने बोला कि नहीं यार मज़ा नहीं आया उस एक्सपेरिमेंट में। दूसरा एक्सपेरिमेंट जो था बेसिकली वो एक्सपेरिमेंट में, अ, अगर मैं बोलूँ माइक्रोबियल ग्रोथ दिखी थी, मैं तुम्हें एक्सपेरिमेंट नहीं बता रही बट मैं तुम्हें बता रही हूँ कि वहाँ पे माइक्रोबियल ग्रोथ दिख गई थी। यहाँ पर इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने प्रॉपरली प्लान किया कि किस तरीके से मैं ऐसा प्लान बनाऊं कि आपका एयर का कांटेक्ट भी रहे। देखो सिंपल सी बात है ना, आपने क्या किया, कॉर्क से बंद कर दिया, कॉर्क से बंद कर दिया, तो लोगों के पास एक बहाना हो गया कि यार आपने कॉर्क से बंद कर दिया, आपने नेचर से कांटेक्ट में ही नहीं आने दी चीज़ को, तो कहाँ से लाइफ ग्रो करेगी, क्योंकि लोग तो कह रहे थे नदी किनारे ग्रो कर रहा है और पसीने वाली शर्ट में ग्रो कर रहा है, बट एयर के कांटेक्ट में था।
सो पास्चर ने एक ऐसा फ्लास्क डिजाइन किया जिसकी नेक ऐसे थी। देखो इसको बोलते हैं स्वान नेक। ध्यान से देखो, ये जो फ्लास्क है ये बहुत ही अलग तरीके का फ्लास्क है क्योंकि ये स्वान नेक जैसे नहीं होती, वो एक बर्ड सी होती है, बर्ड ही होती है पानी वाली बतख की तरह, उसकी नेक तुम देखोगे ना ऐसे मस्त सी होती है, ऐसी स्वान सी नेक है ना। सिमिलरली उसी की नेक को कॉपी करके इन्होंने एक अलग सा फ्लास्क बनाया जो स्पेशली इस एक्सपेरिमेंट के लिए डिजाइन किया, और आपको इसकी ध्यान से नेक देखनी है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, स्वान नेक फ्लास्क। इतनी बात क्लियर है। अब उन्होंने यहाँ पे क्या किया, एक बर्नर जलाया, मस्त बर्नर जलाया, उसके ऊपर अपना फ्लास्क रखा। इस फ्लास्क में उन्होंने थोड़ा सा यीस्ट डाला, थोड़ा सा शुगर सोल्यूशन डाला और बढ़िया उबाल दिया। क्या किया, ध्यान से सुनना इधर की साइड, थोड़ा सा यीस्ट लिया, ठीक है, थोड़ा सा शुगर सोल्यूशन लिया, ठीक है, उसके बाद इसको बॉईल कर दिया। अब बॉईल करने का क्या रीज़न है, ताकि प्रीवियसली अगर कोई भी माइक्रोब प्रेजेंट है तो वो मर जाएगा। क्या एक्सपेरिमेंट का बेसिक फंडा, उन्होंने हर एक बात को ध्यान रखा। पहली स्टेप में बॉईल करने का रीज़न यही था ताकि अगर कोई प्री एग्जिस्टिंग लाइफ है इस पूरे फ्लास्क में तो वो अपने आप मर जाएगी। ये लो, पहला काम कर दिया। अब उन्होंने क्या किया, नेक्स्ट उसको गर्म करना शुरू किया। गर्म करते गए करते गए तो ऐसे स्टीम्स निकलने लगी, भाप निकलने लगी। जब भी अपन पानी उबालते हैं, दूध उबालते हैं तो भाप निकलती है ना उसमें से। सिमिलरली यहाँ पे भी स्टीम निकलने लग गई। पहला एक्सपेरिमेंट का फर्स्ट स्टेप हो गया। चलो सेकेंड स्टेप में उन्होंने क्या किया, चीज को कूल डाउन कर ली, कूल डाउन बिल्कुल ठंडा कर लिया आराम से, ठीक। अब देखो कूल डाउन करने के बाद यहाँ पे इसको कूल किया तो डेफिनेटली भाप निकल रही थी, समझना इस स्टेप को ध्यान से। भाप निकले जा रही थी, निकले जा रही थी, निकले जा रही थी, और यहीं पर ही देख लो यहाँ पर भाप आके सेटल हो गई होगी। ऐसा ही हुआ होगा ना, भाप पूरी की पूरी निकलती जा रही निकलती जा रही, तो वहीं आके इस जगह पे कोने में सेटल होती जा रही, थोड़ी बहुत निकलती जा रही, थोड़ी बहुत सेटल होती जा रही। आगे सुनो, उन्होंने जब इस पर्टिकुलर फ्लास्क को ऑब्जर्व किया तो उन्होंने कहा देखो यहाँ पे कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म मुझे नहीं मिला, मुझे कोई बैक्टीरिया देखने को नहीं मिला, जबकि मैंने इसको तो एयर के कांटेक्ट में भी रखा है, मैंने इसको कोई पैक नहीं किया, बट यहाँ पे अगर कोई माइक्रोब था ही नहीं तो माइक्रोब आएगा कहाँ से। उन्होंने ये बात बोली। सेकंड, उन्होंने जस्टिफाई किया कि इस पर्टिकुलर एरिया में क्योंकि ये एयर के कांटेक्ट में है तो एयर में तो N number of micro organism होते हैं, कोई भी आया होगा खाने पीने का माल देख के वहीं पर रिप्रोड्यूस करके चला गया होगा, तो आपको यहाँ पे बैक्टीरिया मिला। इतनी बात क्लियर है, आप बात समझ रहे हो ना। कंक्लूजन ये निकाला उन्होंने इसको कूल डाउन करने के बाद कि भाई यहाँ पे जब कोई माइक्रोब था ही नहीं तो देखो हवा के कांटेक्ट में रखने के बावजूद भी जब तक यहाँ पे कोई पुराना माइक्रोब नहीं आया तब तक कोई ग्रोथ नहीं हुई। दूसरी तरफ क्योंकि ये वाला एरिया एयर के कांटेक्ट में था तो यहाँ पे क्योंकि हवा से कांटेक्ट रहा तो डेफिनेटली माइक्रोब्स आते गए आते गए तो यहाँ पर उनकी ग्रोथ दिख गई। ठीक, अब तीसरा देखो, तीसरे में उन्होंने क्या किया, इसी फ्लास्क की मुंडी उड़ा दी। ये सेम फ्लास्क का ये जो स्वान नेक वाला जो मुंडी थी ना वो उड़ा दी और ऐसा कर दिया, ये लो ऐसा कर दिया। ठीक है, अब क्या हुआ, यहाँ पर कुछ ही टाइम बाद एयर के कांटेक्ट में आने के बाद माइक्रोब्स भर भर के भर भर के अंदर आने लग जाएंगे। तुम्हें पता है एयर में माइक्रोब्स होते हैं, एन नंबर ऑफ माइक्रोब्स होते हैं, तो जैसे ही आप किसी भी चीज़ को एयर के कांटेक्ट में लाओगे डेफिनेटली माइक्रो ऑर्गेनिज्म वहाँ पे आ जाएगा। तो ये लो माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ पर आ गया। ठीक, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे आते ही तुम्हें पता है खाना मिलेगा उनको, खाना मिलते ही वो ब्रीड करने लग जाएंगे, यानी कि माइक्रोब की भाषा में बोले तो डिवाइड करके नए बैक्टीरिया बनाने लग जाएंगे, समथिंग लाइक दिस। ठीक है, ऐसे नए बैक्टीरिया बनने लग जाएंगे। तो आपको यहाँ पे क्या माइक्रोबियल ग्रोथ मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। ठीक है, एक बार फाइनल कंक्लूजन देखना इसी पूरे एक्सपेरिमेंट का। हमने पहले क्या किया, ये हमने तो नहीं, पाश्चर जी ने ये फ्लास्क बनाया। इस फ्लास्क की जो नेक थी वो स्वान शेप नेक है। इसमें इन्होंने यीस्ट डाला, शुगर सोल्यूशन डाला और उसको उबाल दिया। ऐसा क्यों किया? ताकि अगर कोई पुराना ऑर्गेनिज्म है तो वो मर जाएगा। ठीक है, बिल्कुल मतलब स्टेरिलाइज्ड कंडीशन कर दी। ओके, आफ्टर सम टाइम इसको गर्म करने के बाद रख दिया। गर्म करा तो स्टीम निकली, स्टीम निकली तो इधर की साइड से निकलना शुरू कर देगी स्टीम। तो यहाँ पे तुम समझ रहे हो धीरे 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 पानी भी यहाँ पर सेटल हो जाता है। जब एक टाइम बाद ठंडा हो जाएगा ना तो यहीं पर पानी सेटल डाउन भी होने लग जाएगा। अब उन्होंने नोटिस किया कि बैक्टीरिया सिर्फ इसी एरिया में उगा। क्यों? क्योंकि यही एरिया एयर के कॉन्टैक्ट में था। यहाँ के एरिया में कोई बैक्टीरिया नहीं ग्रो करा, कोई भी बैक्टीरिया नहीं ग्रो करा। तो उन्होंने बोला लो बताओ, कर लो बात, मैंने तो दे दिया खाना, क्यों कोई ऑर्गेनिज्म नहीं होगा? पास्चर ने बोला कि भाई बाकी आप लोग यही तो कह रहे हो ना कि कोई भी बढ़िया जगह होगी वहाँ पे अपने आप माइक्रोब उग जाएगा जब उसको फेवरेबल कंडीशन मिलेगी, तो यहाँ क्यों नहीं होगा? उनने पूछा। आगे बोला इसी की मुंडी उड़ाने के बाद ऐसा क्यों हुआ कि हवा के कांटेक्ट में आते ही यहाँ पे भी माइक्रोब आ गए? तो उन्होंने बोला कि हवा में पहले से ही माइक्रोब थे, तभी तो डिवाइड होके नए माइक्रोब बने, और नए माइक्रोब बने तो आपको माइक्रोबियल ग्रोथ दिख गई। आई होप अब क्लियर हो गया होगा। तो उन्होंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाने की कोशिश की कि भाई जब तक तुम किसी जगह को किसी प्री एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिज्म के कांटेक्ट में नहीं लाओगे वहां पे नया ऑर्गेनिज्म आपको मिल ही नहीं सकता। समझ आ गई बात? Is this clear to you all? चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो अबायोजेनेसिस थ्योरी और अभी हम जो आगे की थ्योरीज पढ़ने जा रहे हैं उसमें एक बड़ा दिक्कत आएगा। ये दिक्कत तुम अभी समझ लो पहले। देखो, जितने भी अबायोजेनेसिस थ्योरी को मानने वाले लोग थे ना, तुम समझ रहे हो ना, अपने आप ही कुछ टाइम में जादू होगा और कुछ उग जाएगा, तो ये मानते थे सिंपल केमिकल से डायरेक्ट ही बैक्टीरिया आ गया। उनने बोला, मतलब अबायोजेनेसिस थ्योरी तो यही कह रही है, मतलब बैक्टीरिया तो मैं बहुत छोटी बात करूँ, वो तो डायरेक्ट ही क्रोकोडाइल बना रहा था। अबायोजेनेसिस थ्योरी कह रही है कि जहां पर भी कुछ सिंपल केमिकल्स होंगे, अपने आप ही कुछ टाइम बाद एक बड़ा सा बैक्टीरिया मस्त उससे बन के निकल जाएगा, ठीक है। बट हम जो आगे की थ्योरी पढ़ने जा रहे हैं वो ऐसा नहीं मानती। आगे की थ्योरी बहुत ही मस्त है और इनफैक्ट हम अभी तक की जो बेस्ट थ्योरीज मानते हैं कि किस तरीके से लाइफ आई होगी वो यही है। सो, देखते हैं हम next theory, that is modern theory of origin of life. देखो, modern theory of origin of life किस पे बिलीव करती है कि किस तरीके से एक्चुअली में लाइफ एग्जिस्ट, एग्जिस्टेंस में आई। ध्यान से सुनो, लाइफ नहीं थी, वो ये कह रहे हैं कि एक टाइम पे अर्थ पे लाइफ नहीं थी, नहीं थी, वो ये एक्सेप्ट कर रहे हैं। लाइफ पे अर्थ आई स्लोली एंड ग्रेजुअली, ये भी वो मानते हैं, ठीक है। बहुत सारी स्टेप्स में आई, यानी कि छोटे छोटे टुकड़ों टुकड़ों स्टेप्स से धीरे धीरे लाइफ आई, उन्होंने ये बात मानी, ठीक है। अब उन्होंने बोला कि वी अग्री लाइफ एक non living life, non living part से ही डेवलप हुई है। उन्होंने ये बात मानी कि जो लाइफ है वो धीरे धीरे नॉन लिविंग से अराइज होकर ही लाइफ आई है, बट एक सिंगल स्टेप नहीं है, देर आर मल्टीपल बीच के स्टेप्स जिनको पार करते करते, उन हर्डल्स को पार करते करते स्लोली एंड ग्रेजुअली चीज़ें कॉम्प्लेक्स होती गई और कॉम्प्लेक्स होने के बाद आपको लाइफ मिली है। तो ये जो आप अब थ्योरी पढ़ने जा रहे हो ये बेसिकली ओपेरिन एंड हेल्डन की दी हुई थ्योरी है। ये देखिए दोनों साइंटिस्ट की शक्लें बनी हुई हैं, ये है मिस्टर ओपेरिन और ये है मिस्टर हेल्डन, जिन्होंने मिला के थ्योरी दी ओपेरिन एंड हेल्डन थ्योरी। देखो ओपेरिन एंड हेल्डन थ्योरी का क्या कहना है कि life slowly and gradually arise हुई। तो उन्होंने बोला कि जो हमारी अर्थ है, जो हमारी प्रिमिटिव अर्थ है, हम बात करते हैं कि बिग बैंग थ्योरी वगैरह हो गई, अर्थ हमारी बन गई, अब लाइफ कैसे बनना शुरू हुई। तो उन्होंने बोला, देखो बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया, उन्होंने बोला कि हम मान के चल रहे हैं हमारी प्रिमिटिव अर्थ, इस प्रिमिटिव अर्थ पे अभी अभी के अर्थ जैसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे कुछ बहुत ही बड़े-बड़े हर्डल्स हैं। पहला क्या है, टेम्परेचर हद से ज़्यादा है, यानी कि हद से ज़्यादा टेम्परेचर है, इतना हाई टेम्परेचर है कि आप और मैं तो अब झेल भी नहीं सकते उस टेम्परेचर को, ठीक है, इतना हाई। यहाँ पे लगातार लाइटनिंग हो रही थी, लाइटनिंग का मतलब समझ रहे हो ना, धुआंधार लाइटनिंग हो रही थी। नेक्स्ट, यहाँ पे खूब सारे वॉल्केनिक इरप्शंस हो रहे थे।
ठीक है। इन सब के चलते क्या आप मान सकते हो कि अभी ये लाइफ के लिए फेवरेबल है? नहीं। तो उन्होंने बोला कि जब हमारी बिग बैंग थ्योरी के बाद अर्थ बनी होगी, सो स्लोली एंड ग्रेजुअली जब अर्थ बन रही थी तो शुरुआत के टाइम पे अर्थ पे ऐसा कोई भी फैक्टर नहीं था जो कि लाइफ को फेवर करे। अर्थ पे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर था, अर्थ पे बहुत ही ज़्यादा लाइटनिंग होती थी, अर्थ पे हद से ज़्यादा वॉल्केनिक इरप्शंस होते थे। ये सारे फैक्टर लाइफ को फेवर नहीं करते, ठीक है। फिर उन्होंने बोला कि slowly and gradually after a lot of time, तो मान लो करोड़ियों, करोड़ियों तो नहीं, करोड़ों साल, करोड़ों साल लग गए होंगे और धीरे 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 अर्थ एक नॉर्मल टेम्परेचर पे आना शुरू हुई होगी, ठीक है। उन्होंने माना कि सबसे पहले हमारी शुरुआत एटम लेवल से हुई। उन्होंने बोला कि सबसे पहली हमारी शुरुआत एटम लेवल पे हुई, ठीक है। एटम्स कौन-कौन से होंगे जो उस टाइम के थे? कार्बन था, हाइड्रोजन था, ऑक्सीजन था, नाइट्रोजन था, फॉस्फोरस था, सल्फर था। ये सारे बिल्कुल एलिमेंटल फॉर्म है, एटम्स थे। Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, ये सारे तुम आज भी जानते हो कि हमारे प्रोटोप्लाज्म का पार्ट है। हमारा जो साइटोप्लाज्म है उसमें ये सारे कंपोनेंट्स होते हैं। सो भाई हम मान सकते हैं कि ऐसा हुआ होगा। उन्होंने बोला स्लोली एंड ग्रेजुअली इन्हीं एटम्स में रिएक्शंस हुई जिनके चलते मॉलिक्यूल्स बनना शुरू हुए। इन एटम्स में रिएक्शन हुई और धीरे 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 ये कंबाइंड स्टेट में आने लग गए और कंबाइंड स्टेट में आते आते मॉलिक्यूल्स बनाने लग गए। तो तुम समझ सकते हो इनके धीरे धीरे कंबाइंड स्टेट बनना शुरू हुए होंगे। तो देखो मैं बिल्कुल स्टार्ट कर रही हूँ एटम के आगे से। देखो प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर, प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर का मतलब है मॉलिक्यूल लेवल पे जब बात आने लग गई थी, यानी कि एटम से धीरे धीरे मॉलिक्यूल बनने लग गए थे। तो डेफिनेटली मॉलिक्यूल्स जब बने होंगे तो they were highly reactive, they were highly highly reactive. तो एक दूसरे के साथ धमाधम रिएक्शन करना शुरू कर दिया। तो उस टाइम पे ऑक्सीजन बनी ही नहीं। क्यों? ऑक्सीजन जैसे ही बनी उसने हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके पानी बना दिया। वापस सुनो, जितने भी ये एटम्स थे कंबाइन होना शुरू हो गए। कंबाइन होते ही धीरे धीरे इतने रिएक्टिव थे कि एक दूसरे से रिएक्ट करके, एक दूसरे से रिएक्ट करके ऑक्सीजन को किसी ने खाली छोड़ा ही नहीं। हाइड्रोजन ने पकड़ लिया, वाटर बना दिया, ऑक्सीजन को कार्बन ने पकड़ लिया, कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया। तो एक भी ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल खाली छोड़ा ही नहीं। बेचारा ऑक्सीजन बड़ा दुखी हो गया। आज तो ऑक्सीजन राजा है, एक टाइम ऑक्सीजन था ही नहीं अर्थ पे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पूरे में देखो कोई ऑक्सीजन नहीं मिल रही, फ्री एलिमेंट आपको फ्री फॉर्म में कोई ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, सारी की सारी आपको कंबाइंड फॉर्म में मिल रही है। देखो H two O, C O combined form में मिल रही है। So there was no free oxygen, free oxygen नहीं थी। पहली बात क्लियर है ये बात। अब आगे सुनो, जब ऑक्सीजन नहीं होगी तो एनवायरनमेंट कैसा होगा? ऑक्सीडाइजिंग एनवायरनमेंट कि reducing environment? Definitely reducing environment होगा। It was reducing environment.
रुको, यहाँ पे अपन इसको रब करके लिखते हैं। ये एनवायरनमेंट ऑक्सीजन फ्री एनवायरनमेंट कैसा होगा? रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट। ठीक है, आगे देखो, इस रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट में मेनली चार चीजें थी। पहला था हमारा वाटर, जो कि एक्चुअली अभी वाटर वेपर की फॉर्म में है। क्यों वाटर वेपर की फॉर्म में तुमको पता है, क्योंकि अभी इतना ज़्यादा टेम्परेचर है कि पानी बन तो गया है बट वो अभी सारा एवेपोरेटेड फॉर्म में, ठीक है। सेकेंड चीज जो थी वो बना था मीथेन CH4। नेक्स्ट चीज बना था अमोनिया, और चौथी चीज थी हाइड्रोजन। ये मेन चीजें थी। वाटर हो गया, मीथेन हो गया, अमोनिया हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ये मेन चीजें थी, ठीक है। अब आगे देखो, ये रहा अपना प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर में water, nitrogen, hydrogen, carbon monoxide, H2S, ये सारी बातें बता रखी, बट मैंने तुम्हें बता दिया मेन ये चार हैं, these four are the main ones. अब आगे देखो, जैसे जैसे तुम समझ रहे हो, जैसे जैसे हम आगे बढ़े फेवरेबल फैक्टर्स क्रिएट होना शुरू हुए, टेम्परेचर धीरे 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 कम होने लगा। जब तक मीनवाइल जितना भी पानी था वो ऊपर ऐसे इवेपोरेटेड फॉर्म में था, अभी टेम्परेचर कम होने लगा है तो वो धीरे धीरे कंडेंस होने लगा। समझ रहे हो, पानी की जगह अब धीरे धीरे बादल बनना शुरू हो गए हैं। क्या हुआ है, हुआ क्या है, वापस सुनो। टेम्परेचर ज्यादा था तो पानी बन तो गया बट पूरा का पूरा इवेपोरेट हो गया। अभी धीरे धीरे टेम्परेचर कम हो रहा है तो पानी धीरे धीरे, या जो तुम कह रहे हो वाटर वेपर की फॉर्म में है, वो धीरे धीरे कंडेंस होके क्लाउड की फॉर्म में बन गया। ओके बेस्ट। अब एक फेवरेबल टाइम आया, लाइटनिंग हो ही रही थी, धमाधम बारिश होना शुरू हो गई, ठीक है, समझ रहे हो तुम, लाइटनिंग चली रही थी, उतने में धमाधम बारिश शुरू हो गई। ये जो बारिश शुरू हुई ये अप्रोक्सीमेटली करोड़ों साल तक चली। यहाँ पे रेन जो शुरू हुई है ये कोई दो तीन दिन की बारिशें नहीं है जैसी अपनी होती रहती हैं, करोड़ों साल तक बारिश ही चलती रही। इसके रिजल्टेंट क्या हुआ, नीचे हमारा जो अर्थ था, जस्ट सेकेंड, नीचे जो अर्थ था तुम्हें पता है अलग अलग जगहों पे वॉल्केनिक इरप्शंस हुए थे, वॉल्केनिक इरप्शन हुए हैं, अनइवन सा अर्थ का सरफेस है, गड्ढे गड्ढे बने हुए हैं, तो तुम समझ रहे हो बड़े बड़े गड्ढे होंगे। तो जस्ट इमेजिन ये एक बड़ा सा गड्ढा है, तो पानी धीरे धीरे टप टप टिप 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 बरसता बरसता इन जगहों पे भरता गया। ये लो, इन जगहों पर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है और भर गया। अब तुम मुझे बताओ, इतना बड़ा लार्ज स्केल पे जो गड्ढा है उसमें पानी जो भरा होगा उससे क्या बना होगा? उससे बने हमारे प्रिमिटिव ओशियंस।
Primitive oceans, can you just think, आज के जो ओशियंस हैं, क्या आज की बारिश इतनी सफिशिएंट है कि हमारा इतना गहरा गड्ढा वाला ओशन भर जाए? नहीं। तो ये बिल्कुल प्रैक्टिकल सी बात लगी कि हाँ ऐसा ही हुआ होगा कि जितना भी पानी था वो धीरे धीरे बारिश की फॉर्म में जो गिरा, करोड़ों सालों तक ऐसे ही बारिश होती रही और वो जो पूरा पूरा पानी है वो जा जाके भरने लग गया उन गड्ढों में, और वो ही हैं आज के हमारे ओशियंस जिनमें हम इतना इतना पानी देखते हैं। इतने गहरे गहरे ओशियंस हैं कि आज तक ह्यूमन एक्चुअली में ओशन पूरा एक्सप्लोर ही नहीं कर पाया, इतना गहरा है ओशन। सो इस गहराई का राज ये है कि बेटा एक दो दिन की बारिश से नहीं, करोड़ों वर्षों की बारिश से जाकर भरा है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब क्या हुआ, तुम्हें पता है कुछ कंपोनेंट्स बन चुके थे, जैसे कि मीथेन हो गया, अमोनिया हो गया, हाइड्रोजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, देन हाइड्रोजन सल्फाइड हो गया, ये सब चीज़ें बन गई थी। जैसे ही पानी आया, पानी इज एन एक्सीलेंट सॉल्वेंट, सारी चीज़ें जाके डिजोल्व हो गई पानी में। क्या हुआ, जितना भी इतने टाइम में सामान बना था ना, जैसे ये जो भी कंपोनेंट्स बने थे, ये सारे जाके पानी में जाके डिजोल्व हो गए, समथिंग लाइक दिस, सब मस्त डिजोल्व हो गए पानी में जाकर। Why? Because water is an excellent solvent, एकदम मस्त सॉल्वेंट है, सब चीज़ें आके डिजोल्व हो जाती हैं इसमें। चलो पानी में आके डिजोल्व हो गया। तो अभी ये जो है हेल्डन ने बोला कि ये जो अभी का प्रिमिटिव ओशियन है, इस स्टेट में जहाँ पे सारी चीज़ें इसमें मिक्स हो चुकी हैं, मैं इसको कंपेयर करूंगा एक सूप से। तो उन्होंने बोला ये है prebiotic soup, this is prebiotic soup. ये क्या है? प्रीबायोटिक सूप। वापस सुनो, ओशन में सारा जितना भी माल बना था ना अभी तक, सारा जाके डिजोल्व हो गया। ठीक है, तो हेल्डन को क्या पता सूप पसंद होगा, उनको एकदम से लगाओ, अपन सूप में क्या करते हैं, यही करते हैं ना, पानी में सामान मिला मिला के उसको मस्त घोलते जाते हैं और उसी को पी लेते हैं। तो उन्होंने उसी को इमेजिन किया होगा कि यार मैं भी जो सूप बनाता हूँ उसमें भी तो यही होता है, पानी में सामान डाल के मैं घोलता जाता हूँ, घोलता जाता हूँ और वो चीज़ मिक्स हो जाती है। सो उन्होंने इस सूप का नाम थोड़ा सा रख दिया प्रीबायोटिक सूप। प्रीबायोटिक सूप नाम क्यों रखा? प्री का मतलब होता है पहले, बायोटिक वर्ड का मतलब क्या होता है, लाइफ के आने से पहले का सूप बन गया। ठीक है, अब इसी में लाइफ अराइज करेगी। चलो बढ़िया, मान लिया सब लोगों ने बोला ठीक है ओके, यहाँ तक हमें समझ आ गया। तो एक बार देखो ध्यान से, यहाँ पे ये लिखा हुआ है, इतना तक ये पूरी बात मैंने तुम्हें यहाँ समझा दी। इस एरो के जो बीच में जो बातें हैं ना वो मैंने तुम्हें सारी यहाँ पे समझा दी। I hope it is clear. अब आगे चलते हैं। ओके, अब क्या हुआ, सारी चीजें पानी में आके मिल गई। धीरे धीरे वो जो मॉलिक्यूल्स हैं, छोटे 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 जो जो कंपाउंड्स बने हैं, अमोनिया हो गया, मीथेन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये सारी चीजें हैं अभी धीरे धीरे रिएक्टिव हैं, तो एक दूसरे से रिएक्ट करेंगी। सो दे स्टार्टेड रिएक्टिंग।
They started reacting with each other, एक दूसरे के साथ उन्होंने रिएक्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है, ये भी बढ़िया बात हुई। रिएक्ट करते करते डेफिनेटली वो थोड़ा और कॉम्प्लेक्स फॉर्म बनाएंगे। तो यहाँ पे शुरुआत हुई बिल्कुल अर्ली मैक्रोमोलिक्यूल्स की। यहाँ पे किसकी शुरुआत हुई? अर्ली मैक्रोमोलिक्यूल बनने की शुरुआत हुई, यानी कि अभी मैक्रोमोलिक्यूल्स की यूनिट बनना शुरू हो जाएंगी। क्या बनना शुरू हो जाएंगी? अपने मैक्रोमोलिक्यूल्स की यूनिट बनना शुरू हो जाएंगी। क्या बनेंगी यूनिट्स तुम लोग को पता है, क्यों? जो भी डाइजेशन में पढ़ा है ना तुमने, उसी का उल्टा कर दो। डाइजेशन में हम बड़े से छोटा तोड़ तोड़ के छोटे लेवल पे आ गए, तो अभी तुम छोटे से लेवल को बड़ा कर दोगे। तो बस क्या हुआ, आप यूनिट्स पढ़ चुके हो, आपको पता है यूनिट्स के जब भी प्रोटीन ब्रेकडाउन होता है वो अमाइनो एसिड बनाता है, ये अपन को पता है। प्रोटीन की सबसे छोटी यूनिट अमाइनो एसिड होती है, ठीक है। फिर आओ ग्लूकोज, ग्लूकोज से भी छोटा ग्लूकोज ही मान लो, ठीक है। तो यहाँ पर अपन ने माना कार्बोहाइड्रेट की छोटी यूनिट ग्लूकोज बन गई, चलो मान लेते हैं। फिर आओ तुम मानो न्यूक्लिक एसिड की छोटी यूनिट्स बनी, धीरे धीरे न्यूक्लियोटाइड्स बनना शुरू हो गए, ठीक है। फिर आ जाओ आप फैट पे, फैट की यूनिट क्या थी? फैटी एसिड्स प्लस ग्लिसरॉल बनना शुरू हो गए। तो ये छोटी छोटी सी यूनिट्स बनना शुरू हो गई। तो यहाँ पे आपके मैक्रोमोलिक्यूल बनने की नींव रख दी। देखो यही लिख रहा है, small and medium sized molecule, क्या क्या? शुगर, ये देखो प्यूरिन्स, पिरिमिडीन्स, मैंने बताया ना न्यूक्लियोटाइड्स वगैरह की यूनिट्स बननी शुरू हो गई, अमाइनो एसिड्स, लिपिड्स, ये सब बनना शुरू हो गए। अब ये जब बन गए तो बस अब तो कुछ भी नहीं है, धीरे धीरे एक मतलब कुछ भी नहीं है, नहीं बेटा ये तो करोड़ों साल में हुआ है, अपन बोल रहे हैं कुछ भी नहीं है। धीरे धीरे विद ग्रेजुअल टाइम ये सारे और ज़्यादा एक दूसरे से जुड़ने लगे और जुड़ते जुड़ते धीरे धीरे इन्होंने लार्ज मॉलिक्यूल बनाना शुरू कर दिया। क्या बने? डेफिनेटली अपनी जितनी शुगर है वो जुड़ के क्या बन जाएंगी? पॉलीसेकेराइड बन जाएंगी। पॉलीसेकेराइड मतलब समझते हो, जैसे ये ग्लूकोज है, ये एक ग्लूकोज की खूब लंबी चेन बन जाए, लंबी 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 ऐसे जुड़ते जाएं, हाथ से हाथ जोड़ते जाएं, और जैसे जैसे ये हाथ से हाथ मिलाते जाएंगे ये पॉलीसेकेराइड बन जाएंगे। पॉलीसेकेराइड कुछ भी नहीं होता, सिंपल शुगर्स एक दूसरे के साथ जुड़ जुड़ के लंबी चेन बना दे, उसी को ही हम पॉलीसेकेराइड बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट न्यूक्लिक एसिड क्या है? जो अपन ने न्यूक्लियोटाइड बनाए, प्यूरिन्स पिरिमिडिन जुड़ गए। मैं तुम्हें डीएनए का स्ट्रक्चर बता चुकी हूँ। डीएनए में क्या होता है बेसिकली, बीच में शुगर होता है, शुगर के एक हाथ से तुम फॉस्फेट बांध देते हो और एक हाथ से तुम आ, अपना नाइट्रोजनस बेस यानी कि प्यूरिन या पिरिमिडिन बांध देते हो। ये अपन पहले ही पढ़ चुके हैं। सो, जब ये एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं तो ये क्या बन जाते हैं? न्यूक्लियोटाइड बन जाते हैं। और खूब सारे न्यूक्लियोटाइड एक दूसरे के साथ जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के क्या बना देते हैं? हमारा ये न्यूक्लिक एसिड बना देते हैं। कौन सी बॉन्डिंग्स हैं ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। सो न्यूक्लिक एसिड बन गए। चलो आगे चलो, धीरे धीरे खूब सारे अमाइनो एसिड जैसे खुश हो हो के एक दूसरे के साथ जुड़ते गए जुड़ते गए जुड़ते गए और इन्होंने क्या बना लिया? प्रोटीन बना लिया। ये लो अपने प्रोटीन भी बन गए। समझो तुम, छोटी छोटी यूनिट्स एक दूसरे के साथ जुड़ जुड़ के आज के करंट टाइम के कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स बन गई। ये लो, ये स्टेप भी हो गई, ठीक है। अब आ जाओ, कहानी में ट्विस्ट आने वाला है।
आगे साइंटिस्ट ने बोला कि धीरे धीरे यही जो मासेस है ना एक दूसरे के साथ जुड़ते गए, जुड़ते गए, जुड़ते गए, जुड़ते गए और लिविंग सेल तो नहीं बने, लिविंग सेल का बेसिक यूनिट बन गए, यानी कि अब बस सेल आने ही वाली है, तो उसको उन्होंने बोल दिया प्रोटोसेल। क्या हुआ है बेसिकली, ये कुछ भी नहीं है, ये जितने भी कंपोनेंट्स बने हैं ना, ये सारे मैक्रोमोलिक्यूल धीरे धीरे से एक यूनिट बन गए, एक दूसरे के साथ जुड़ने लग गए, एक दूसरे के साथ जुड़ते जुड़ते एक यूनिट फॉर्म में बन गए और ये बिल्कुल बेसिक प्रिमिटिव असली वाली सेल का नींव बन गए। और इसी के बाद आपकी प्रोकैरियोटिक सेल आ गई। प्रोकैरियोटिक सेल के बाद धीरे धीरे, धीरे तो नहीं, बहुत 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 टाइम में यूकैरियोटिक सेल I and slowly and gradually अपने मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे डेवलप हो गए। तो ये थी ओपेरिन एंड हेल्डन की थ्योरी, जिसको मैंने बिल्कुल शॉर्ट में आपको समझा दिया कि क्या क्या एक्चुअली में हुआ होगा। सो आपको एक इवेंट समझ आ गया किस तरीके से बेसिक यूनिट जुड़ के बड़ी यूनिट बनी। अब आओ इस पे ध्यान से देखो, अबायोजेनेसिस वाले कह रहे थे कि कुछ सिंपल केमिकल्स होते हैं वो ही जुड़ के बैक्टीरिया बन जाते हैं, बट ओपेरिन एंड हेल्डन ने ये बात बहुत ध्यान से समझाई कि भाइयों ऐसा नहीं होता कि जब मन पड़े ऐसा हो जाएगा। उन्होंने बोला कि ये जो पूरा इवेंट हुआ है ना, एक्चुअली में लाइफ नॉन लिविंग पार्ट से ही बनी है, बट सिर्फ एक बार ऐसा इवेंट हुआ है। उस टाइम पे जो धरती थी उसका टोटल एनवायरनमेंट जो था वो उस टाइम पे बिल्कुल अलग था, आज का बिल्कुल अलग है, हम कंपेयर नहीं कर सकते। सो, जो एवोल्यूशन तुम बोल रहे हो ना कि एक बार में ही सब कुछ धीरे धीरे बनता ही चला जाता है, हर बार तुम जब भी मिट्टी लोगे उसमें से क्रोकोडाइल निकलेगा, नो। उन्होंने बोला यस, नॉन लिविंग पार्ट से लाइफ शुरू हुई थी and slowly and gradually with gradual time period वो आकर एक लिविंग सेल में कन्वर्ट हुई, बट ऐसा सिर्फ एक बार हुआ, अब दोबारा कभी नहीं होगा। अब सिर्फ एग्जिस्टिंग लाइफ में से ही आगे लाइफ बढ़ती जाएगी। And this we consider as the best explanation कि किस तरीके से लाइफ रियलिटी में आई होगी। अब ध्यान से देखो, सिंपल केमिकल्स बने, सिंपल केमिकल्स से पॉलीमर बने। पॉलीमर क्या होते हैं? कुछ भी नहीं होते, छोटी छोटी यूनिट एक दूसरे से जुड़ जाए। पॉलीसेकेराइड हो गया, प्रोटीन हो गया, न्यूक्लिक एसिड हो गया, सब पॉलीमर्स होते हैं, ठीक है। फिर देखो इनके अंदर रेप्लिकेटिंग पॉलीमर आए, यानी कि न्यूक्लिक एसिड बने, डीएनए आरएनए, जो कि एक दूसरे को रेप्लिकेट करना जानते हो। तुम्हें पता है रेप्लिकेशन भी मैं पढ़ा चुकी हूँ, ये भी अपन को पता है। आगे देखो, हाई, ये सब हटा दो, ये सब हटा दो, ये तुम हटा दो, फिर आ जाओ इस पे डायरेक्टली। प्रोटोबाइंट, प्रोटोबाइंट का मतलब क्या होता है? बेसिकली सेल, जो एक्चुअल सेल है उससे बनने वाली जस्ट एक प्रीवियस स्टेज को ही हम प्रोटोबाइंट बोलते हैं। और फाइनली आ गए हमारी पहली प्रोकैरियोटिक सेल, ठीक है। आई होप इसके साथ हमारा ओपेरिन एंड हेल्डन थ्योरी भी हमको बिल्कुल क्लियर है। चलो अब एक बार पिक्चर देख लेते हैं एक। देखो इस पिक्चर में प्रिमिटिव अर्थ दिखाने की कोशिश की गई है, बहुत ही मतलब ना उस टाइम की अर्थ को आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करी है। देखो देखो यहाँ पर लाइटनिंग हो रही है, दिख रही है तुमको, ये यहाँ पे मैं मार्क करती जाती हूँ। देखो ओजोन लेयर बनने की शुरुआत हो रही है अभी, ये तो मतलब शुरुआत ही हो रही है सब चीज़ों की। यहाँ पे आपको लाइटनिंग दिखाने की कोशिश की है, ये देखो लाइटनिंग दिखा रहे हैं, इतना ज़्यादा हाई टेम्परेचर दिखा रहे हैं और आपको बिल्कुल बेसिक यूनिट्स दिखा रहे हैं, C H four, C O two, steam, water, ये सब चीज़ें जो मैंने तुमको बताई हैं। और धीरे धीरे जुड़ के बस एरो डाल के बैक्टीरिया डाल दिया, तो हमने इसके बीच का लिंक भी समझ लिया है, ठीक है। सेम अगर आप दूसरी पिक्चर देखना चाहते हो उसमें भी यही दिखा रखा है। देखो यूनिट्स बन गई, फैटी एसिड्स हो गया, ग्लूकोज हो गया, अमाइनो एसिड हो गया, प्यूरिन, पिरिमिडीन्स, न्यूक्लियोटाइड, ये सभी अपन ने सीखा है, कोई दिक्कत ही नहीं। चलो आगे आओ, इस पिक्चर को देखो आप, इस पिक्चर को देखो, देखो माइक्रो मॉलिक्यूल ऑफ लाइफ जो बीच में बने थे, मैंने बताया था ना माइक्रो मॉलिक्यूल, मैक्रो बनने से पहले माइक्रो बने थे, उन्हीं से ही अमाइनो एसिड्स थे, मोनोसेकेराइड्स थे, फैटी एसिड्स थे, प्यूरिन थे, पिरिमिडीन थे, न्यूक्लियोटाइड्स थे, इन्हीं से ही अपने मैक्रो लाइफ बनी। कैसे देखो, अमाइनो एसिड ने जुड़ जुड़ के प्रोटीन बना दिए, ठीक है, मोनोसेकेराइड ने जुड़ जुड़ के पॉलीसेकेराइड बना दिए, ठीक है। आगे आओ, और क्या हो गया, फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल मिलके फैट बन गया, या लिपिड बोल दो तुम, फैट और लिपिड में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। प्यूरिन, पायरिमिडीन, न्यूक्लियोटाइड, मेन तो न्यूक्लियोटाइड पे आओ, न्यूक्लियोटाइड मिल मिल के अपने डीएनए और ऐसे ही आरएनए बन गए। समझ गए तुम, यही है बस बेसिक फंडा यही है। अब आ जाओ आगे। अब साइंटिस्ट बोले ठीक है भाई, मान गए तुम्हारी थ्योरी, मान गए। देखो ऐसा होता है जब भी कोई बढ़िया थ्योरी आ जाती है ना, बहुत सारे लोग उस पर काफ़ी सारे क्वेश्चन उठाने लग जाते हैं। अच्छा बता तो भाई कहाँ का साइंटिफिक एविडेंस तो दिखा है इस पूरी थ्योरी का। सो ओपेरिन एंड हेल्डन की थ्योरी डेफिनेटली बहुत ही परफेक्टली एक्सप्लेन्ड थ्योरी थी, बट इसका साइंटिफिक एविडेंस तो लाओ, क्या ऐसा सच में हो सकता है कि नॉन लिविंग पार्ट से लाइफ बन गई? तुम्हारी तुम्हारी कहानी बहुत अच्छी लगी, बट इस कहानी का एक्सप्लेनेशन तो दो, लोगों ने बोला। सो, ऐसे बहुत सारे साइंटिस्ट जुड़ गए ओपेरिन एंड हेल्डन की थ्योरी जैसा एनवायरनमेंट क्रिएट करने की और चीजें बनाने की। तो उन्हीं में से सबसे फेमस एक्सपेरिमेंट आता है Urey and Miller experiment. Urey and Miller का एक्सपेरिमेंट, ठीक है। यूरे एंड मिलर का जो एक्सपेरिमेंट है ये बहुत ही बढ़िया एक्सपेरिमेंट है जिसने एक्सप्लेन किया कि भाई ओपेरिन एंड हेल्डन की थ्योरी सही है। कैसे एक्सप्लेन किया, देखो आई टोल्ड यू जो प्रिमिटिव अर्थ है उस पर चार चीजें इंपॉर्टेंट, नहीं चार चीजें इंपॉर्टेंट है। एक तो अपना वाटर जो कि एक्चुअली में वाटर वेपर की फॉर्म में है, ठीक है। दूसरा अपना हाइड्रोजन, तीसरा अपना प्यारा अमोनिया। अमोनिया बहुत ही गंदी गंदी, गंदी चीज है अमोनिया, तुमको पता है ना, एक्सक्रीटरी वेस्ट है अमोनिया, है ना। और नेक्स्ट आया, हालांकि गंदा तो नहीं है, एवोल्यूशन इससे हुआ है, बट मैं तुम्हें सिर्फ याद करा रही हूँ कि एक्सक्रीटरी वेस्ट भी है अमोनिया, तो याद रखना। नेक्स्ट आता है अपना अमोनिया के बाद मीथेन।
ये लो मीथेन भी आ गया। सो, ये चार चीजें बेसिक चीजें थी जिसके बेसिस पे ओपेरिन एंड हेल्डेन ने बोला कि धीरे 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 चीजें जुड़ती गई और बनती गई। सो, उन्होंने इन्हीं चारों चीजों को बिल्कुल बेस लेके अपना एक्सपेरिमेंट प्लान किया। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने ये बिल्कुल अच्छा सा एक्सपेरिमेंटल सेटअप किया जिसमें वो एग्जैक्टली वैसी चीजें क्रिएट कर सके जो कि हमारी प्रिमिटिव अर्थ पे थी। प्रिमिटिव अर्थ का मतलब वही है, वैसा ही हमें लाइटनिंग क्रिएट करनी है, वैसा ही टेम्परेचर क्रिएट करना है, as well as exact same situation create करनी है। तो उन्होंने क्या किया, ये चैम्बर लिया। अब इस चैम्बर को ध्यान से सुनो, बिल्कुल ध्यान से सुनो। पहला है इधर की साइड का चैम्बर, ये वाला चैम्बर। इन्होंने क्या किया, इसमें तीन चीजें मिक्स की, बिल्कुल कान खोल के ध्यान से सुनेंगे। यहाँ पे इन्होंने क्या लिया, मीथेन लिया, अमोनिया लिया और हाइड्रोजन लिया। समझ रहे हो? पहले क्या किया, चैम्बर को मैं एक्सप्लेन करते जा रही हूँ, एक एक स्टेप बाय स्टेप सुनना। ये वाला जो चैम्बर है, इस साइड पे इन्होंने अमोनिया लिया, मीथेन लिया और हाइड्रोजन लिया, तीनों को पटक दिया। समझ गए तुम? एक चैम्बर में ये तीनों चीजें पटक दी। अब मुझे इसमें चौथी चीज मिलानी है। चौथी चीज क्या है मेरी, वाटर। वाटर उस टाइम पे पानी तो था नहीं डायरेक्टली, वाटर वेपर की फॉर्म में था। तो उन्होंने कहा यार हम तो वाटर वेपर की फॉर्म में ही डालेंगे। तो उन्होंने क्या किया, इधर देखो ध्यान से, इसी सेटअप का एक छोटा सा ऐसे जोड़ते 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 यहाँ पर एक सेटअप बनाया। यहाँ पे इन्होंने बर्नर लगा दिया, ये लो इधर बर्नर लगा दिया। बर्नर में यहाँ पे पानी भरा इधर की साइड और पानी धीरे धीरे इवेपोरेट होने लग गया। तुम्हें पता है पानी इवेपोरेट होगा। पानी इवेपोरेट होने का मतलब अगेन पानी को आप किस फॉर्म में लिया है, वाटर वेपर की फॉर्म में। ये लो वाटर वेपर की फॉर्म में धीरे धीरे पानी ऊपर जाने लगा, ये लो यहाँ से पानी ऊपर जाने लगा और ये पानी ऐसे आकर ये लो यहाँ पे पूरे में पानी पानी हो गया। पानी किस फॉर्म में हो गया, वाटर वेपर की फॉर्म में हो गया। इतनी बात क्लियर हुई? मैं वापस समझा रही हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है एज वेल एज इंटरेस्टिंग भी है। ध्यान से देखो, पहला सेटअप का ये जो बड़ा सा डिब्बा दिख रहा है तुम्हें, यहाँ पे पहले तीन चीजें डाली, अमोनिया, मीथेन एंड हाइड्रोजन। चौथी चीज क्या है, वाटर वेपर। वाटर वेपर बनाना पड़ेगा आपको, तो वाटर वेपर के लिए उन्होंने इसी सेटअप को जोड़ के इधर की साइड बर्नर लगाया, पानी गर्म करना शुरू किया, पानी धीरे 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 ऊपर से यहाँ होते होते यहाँ पर आ गया। अभी पानी यहाँ पर किस फॉर्म में रहेगा, वाटर वेपर फॉर्म में रहेगा। चारों चीजें हो गई। सो हमने चारों चीजें एज इट इज वही दे दी जो हमारी प्रिमिटिव अर्थ पे थी। नेक्स्ट हमारी प्रिमिटिव अर्थ पे था कि ऑक्सीजन कतई नहीं थी। तो अब ध्यान से देखो, यहाँ पे वैक्यूम पंप लगाने की कोशिश की है, यानी कि इस पूरे सेटअप में कहीं से कहीं तक एयर का कांटेक्ट नहीं होगा। So there will be no oxygen supply. समझ गए तुमने? तो हमने सेकेंड रिक्वायरमेंट पूरी कर दी रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट क्रिएट करके। चलो आगे चलो। तीसरी दिक्कत ये है कि वहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा था और लाइटनिंग भी हो रही थी। तो उन्होंने बोला don't worry, don't worry, we have one more setup. इन्होंने देखो यहाँ पर ऐसे एनोड कैथोड जोड़ जाड़ के, तुमको पता है तुम तो फिजिक्स वाले लोग हो, इलेक्ट्रोड्स को जोड़ जाड़ के एनोड कैथोड कैथोड से लाइटनिंग इफेक्ट क्रिएट की जा सकती है। तो उन्होंने वही प्लस माइनस चार्ज क्रिएट करके लाइटनिंग इफेक्ट क्रिएट कर दिया। यहाँ पे कौन सा इफेक्ट क्रिएट किया, यहाँ पे लाइटनिंग इफेक्ट क्रिएट कर दिया। ठीक है, अब आगे चलो।
सेटअप की आखिरी जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि अब इसको चला दो, बस हो गया जो भी होना था। इस सेटअप को इन्होंने चला दिया, समझ गए, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, ठीक है, हो गया। अब आगे देखो, कुछ चीजें जो मैंने स्किप की हैं वो मैं तुम्हें अब समझा देती हूँ। यहाँ पर ये रहा, एक तुमको दिख रहा है ये कोल्ड वाटर जैकेट का जो बनाने की कोशिश करें, इसका काम क्या है वो अपन बाद में समझेंगे। फिर नेक्स्ट कुछ रह गया क्या? नहीं, कुछ भी नहीं रहा, बाकी तुम समझ गए। तो आपने कुछ भी नहीं किया है सेटअप में, पहले हाइड्रोजन लिया, मीथेन लिया, अमोनिया लिया, ठीक है। चौथी रिक्वायरमेंट के लिए इधर की साइड बर्नर लगाया, पानी आप वाटर वेपर की फॉर्म में भेजते जा रहे हो, भेजते जा रहे हो, भेजते जा रहे हो, यहाँ आ गया, चारों चीजें आ चुकी हैं। अब आपने क्रिएट करनी है बिल्कुल ऑक्सीजन रहित एनवायरनमेंट, तो यहाँ पे आप सेटअप कर दो वैक्यूम का, ताकि एयर का कोई सप्लाई नहीं हो। तीसरी चीज आपने करनी है कि आपको लाइटनिंग इफेक्ट लाना है, तो आपने इलेक्ट्रोड जोड़े ऊपर और यहाँ से लाइटनिंग इफेक्ट ला दिया, तो एग्जैक्ट आपने सारी एनवायरनमेंट कंडीशन क्रिएट कर दी। अब आप क्या करोगे, इसको थोड़े दिन के लिए रख दोगे, ठीक है। यूरे एंड मिलर ने इसको थोड़े दिन के लिए रख दिया। अब ध्यान से सुनना क्या हुआ। थोड़े दिन बाद उन्होंने नोटिस किया कि यहाँ पे धीरे धीरे रिएक्शनें चल रही हैं, और रिएक्शन के चलने के बाद जब उन्होंने कुछ टाइम बाद उसका ये जो कंटेंट है, आप थोड़ा सा निकाल के भी देखेंगे तो कंटेंट मैंने तुम्हें बताया था धीरे धीरे अर्थ ठंडी भी हुई थी, तो उन्होंने क्या किया, यहाँ पर एक छोटा सा कोल्ड चीज लगा दी, कोल्ड वाटर के लिए, cold water supply, jacket insulate कर दिया। जैसे मैं पाइप हूँ, मेरे आसपास ना जैकेट लगा दी ठंडे पानी की, तो ठंडा पानी पड़ेगा तो मेरे अंदर का जो भी कंटेंट है वो भी ठंडा हो जाएगा। समझो ना, बिल्कुल सिंपल बेसिक है यार। मैं पाइपलाइन हूँ, ये देखो ये पाइपलाइन है, ठीक है, इसके पास मैं वाटर जैकेट लगा दूं और इसमें ठंडा ठंडा पानी डालती जाऊं, तो यहाँ से जो भी चीज़ अब निकलेगी वो ठंडी होके निकलेगी, ठीक है। वही एग्जैक्ट किया, ध्यान से देखो, ये रहा देखो कोल्ड वाटर अंदर का जाना, कोल्ड वाटर बाहर निकलना। यहाँ पे अपन ने एक कोल्ड जैकेट क्रिएट कर दी ताकि जो भी चीज यहाँ से पास ऑन हुए वो धीरे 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 ठंडी होके निकले। और देखो ठंडी होती जा रही, होती जा रही, नीचे आ रही, देखो cold water containing organic molecule. तो देखो ये पानी जो है ठंडा हो हो के उसमें कुछ चीजें रिएक्शन वाली मिल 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 के मिल मिल के नीचे आता जा रहा है, नीचे आता जा रहा है और यहाँ पर आ गया, ये लो यहाँ पर आ गया। अब क्या है, मुझे यहाँ से सैंपल कलेक्ट करना है। ये स्टेप मैं वापस समझा रही हूँ, ध्यान से सुनो। रिएक्शंस हो चुकी हैं, पानी में डिसॉल्व हो चुकी हैं चीजें और बन चुकी हैं। अब मुझे पानी चाहिए, डेफिनेटली यहाँ तो वाटर वेपर है, तो धीरे से यहाँ पे मैंने क्या किया, कोल्ड एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया। क्या किया, मैं पाइप के बाहर जैकेट लगा दूंगी, ठंडा पानी फेंकता रहेगा वो और धीरे धीरे पानी जो है वो कंडेंस होता जाएगा, ठीक है। और ये कंडेंस वाटर में जो भी चीजें मिली हुई है वो साथ में ले लेके ले लेके ले लेके यहाँ पे नीचे आ जाएगा। सो ये फाइनल जगह है जहां पर आपका सैंपल कलेक्ट हो चुका है। उन्होंने कुछ नहीं किया, अब यहाँ से थोड़ा सा हुक्का खोला और हुक खोला और यहाँ पर क्या निकला इनका सैंपल।
ठीक है, इसका हुक खोलने के बाद जो सैंपल निकला उसको उन्होंने एनालाइज किया और उनको कमाल की बात ये लगी, ये देखो ये ये अंकल, ये इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, यूरेन मिलर, मिलर है ये, है ना। सो, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, देखो ये इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज भी दे रही है, देखो यहाँ से लाइट वाइट क्रिएट कर रहे हैं, मस्त धुआंधार एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं, और यहाँ पर इनकी रिएक्शन होने के बाद चीज़ें बनती जा रही हैं। ये देखो यहाँ पर इन्होंने वाटर इंसुलेशन क्रिएट कर रखा है ताकि यहाँ से धीरे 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 चीज़ें डिजोल्व होके आए और यहाँ पे सारी चीज़ कलेक्ट होती गई, कलेक्ट होती गई। ये रहा इनका सैंपल, ठीक है। सैंपल को जब इन्होंने एनालाइज किया तो पाया इस सैंपल में अमाइनो एसिड्स मिले। कमाल की बात नहीं हो गई, तुम प्रोटीन की बेसिक यूनिट बना चुके हो ऐसा करके। सो, उनको इस सैंपल में कई टाइप के अमाइनो एसिड्स मिले और यही थी एक प्रूफ कि भाई ओपेरिन एंड हेल्डेन ने जो भी बोला है वो बिल्कुल सही है और आप इस पे डाउट नहीं कर सकते। जितना हमारी नॉलेज है हम बिल्कुल सही पहचान रहे हैं कि हाँ भाई अर्थ ऐसे ही बनी, ठीक है। So with this experiment Oparin and Haldane की थ्योरी प्रूफ हो गई कि हाँ वो बिल्कुल सही बोल रहे हैं। सिमिलर एक्सपेरिमेंट ऐसे बहुत सारे साइंटिस्ट ने किए थे जिन्होंने कार्बोहाइड्रेट्स की यूनिट बना के बता दी, इसी तरीके से फैट्स यूनिट बना के बता दी, तो यूनिट्स बना बना के उन्होंने प्रूफ कर दिया कि हाँ ये बिल्कुल सही बात है कि लाइफ ऐसे ही बनी होगी, ठीक है। चलो अब लास्ट पेज देख लो, यूरे एंड मिलर का जो एक्सपेरिमेंट था उसी की बातें लिखी हुई हैं, एक बार मैं पढ़ देती हूँ, देखो क्या लिख रहा है। 1953 में ओपेरिन एंड हेल्डेन हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए दो बंदे आगे आए, यूरे एंड मिलर। जो मिलर है ना वो स्टूडेंट है और यूरे टीचर है, ठीक है, ये टीचर स्टूडेंट का रिश्ता है, ध्यान से सुनना। यूरे के बारे में भी थोड़ी बातें लिख रखी हैं कि अमेरिकन फिजिकल केमिस्ट थे और इन्होंने मतलब इसको मिलर को अपने अंडर ही ये चीज़ एक्सपेरिमेंट करवाया। सो मेनली आइडिया मिलर का था, बट डेफिनेटली गुरुजी का भी नाम इसमें आया है और यूरे का नाम इसलिए। आगे देखो, इन्होंने water, hydrogen, methane and ammonia gases ली एक क्लोज अपैरेटस में, ये अपन जान चुके हैं। वाटर किसके फॉर्म में लिया? वाटर वेपर की फॉर्म में लिया। आगे देखो, subjected mixture to high voltage electric discharge, current create किया, ये अपन पढ़ चुके हैं। फॉर अ वीक, एक सप्ताह तक ऐसा किया। While water was simultaneously heated, side से पानी को गर्म कर करके भेज रहे थे, एक सप्ताह तक ये सेटअप किया। आगे देखो, products accumulated in a water trap below the water cooled condenser, नीचे की साइड इस तरीके से पूरा का पूरा सैंपल कलेक्ट हो गया, जिसको एनालाइज करने के बाद अमाइनो एसिड्स मिले। This proves Oparin and Haldane theory. तो आज अपन इस क्लास में थ्योरीज के बारे में खूब सारा पढ़ चुके हैं, अलग-अलग हाइपोथेसिस जो दी गई थी वो हमने पढ़ी एंड जो बेस्ट एक्सप्लेन्ड थ्योरी थी उसको हमने डिटेल में देखा, प्लस उसका एक्सपेरिमेंटल जो फाइनल रिजल्ट है वो भी देखा। सो विद दिस आज की क्लास हम यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। आई होप आपको इस क्लास में मज़ा आया होगा एंड डेफिनेटली अगर मज़ा आया then please like this video, comment, subscribe our channel and definitely hit the bell icon for the further notifications.